हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त और स्वागत है आपका Best Care Of Women's में।
फ्रेंड्स, क्या Periods me bhi रिलेशन बना के प्रेगनेंसी कंसीव की जा सकती है? क्या उस टाइम पे एग रिलीज़ होता है जब आप रिलेशन बनाएं और प्रेगनेंसी कंसीव कर लें? क्या ऐसा पॉसिबल है? इसके रिगार्डिंग बहुत सारे क्वेश्चन हैं आप सब्सक्राइबर्स के मन में, जिन्होंने जिसमें से बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके पूछा है कि मैम अगर हम Periods में रिलेशन बनाएं तो क्या हम प्रेग्नेंट हो सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको इसी बात का जवाब देने जा रहे हैं कि अगर आप Periods में रिलेशन बनाते हैं तो कितने चांसेस होते हैं प्रेगनेंसी के कंसीव होने के, और क्या इस टाइम पे एग रिलीज़ होता है कि अगर आप रिलेशन बनाएं तो एग स्पर्म का मीट हो जाए और प्रेगनेंसी कंसीव हो जाए। क्या होता है पूरा प्रोसेस एक्चुअल में, आज की इस वीडियो में हम इसी भी बात करने जा रहे हैं। वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा। एक्चुअली प्रेगनेंसी कंसीव करने का पूरा एक प्रोसेस होता है। वो पूरा प्रोसेस महिला के शरीर में एक पूरे महीने चलता है। महिला का जो यूट्रस होता है उसके चारों तरफ एंडोमेट्रियम की एक दीवार तैयार होती है, एंडोमेट्रियम की लाइनिंग तैयार होती है जो कि आपके Periods के बाद से बननी शुरू हो जाती है। और Periods के टाइम पे आपके छोटे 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 एग्स बन रहे होते हैं शरीर पे। ये जो एंडोमेट्रियम की लाइनिंग है ये Periods के बाद से बननी स्टार्ट होती है और आपकी अगले पीरियड की डेट तक बराबर ये अपने आप को डेवलप करती रहती है, अच्छे से तैयार होती रहती है। इस दीवार को तैयार होने का मतलब ये है कि ये अगर जब स्पर्म और एग का मीट होगा और फर्टिलाइज्ड जो एग होगा वो आकर के फैलोपियन ट्यूब से इसी यूट्रस की जो लाइनिंग है, जो दीवार है एंडोमेट्रियम की, इसी में आकर के चिपकेगा। यहीं से उसका नरिशमेंट, यहीं से उसका न्यूट्रिशन स्टार्ट होगा। जब वो भ्रूण होता है वो आके इसी दीवार से चिपकता है, यहीं से उसकी प्रेगनेंसी की शुरुआत होती है, ग्रोथ होती है और बच्चे का नरिशमेंट शुरू होता है। ये दीवार मोटी और पतली दो तरह से तैयार होती है। किसी महीने ये दीवार जब बहुत अच्छी, बहुत मोटी तैयार हो जाती है तो प्रेगनेंसी ज़्यादा अच्छी होती है, बच्चे का ग्रोथ डेवलपमेंट ज़्यादा अच्छा होता है। लेकिन जब दीवार पतली होती है, अच्छे से डेवलप नहीं हो पाती, तो प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती है और वो Periods की ब्लीडिंग के साथ ये टूट टूट के बाहर निकल आती है। अब सवाल है कि क्या Periods में प्रेगनेंसी कंसीव होगी अगर रिलेशन बनाया जाए? तो इसका जवाब ये है कि ये जो एंडोमेट्रियम की दीवार है जो कि Periods के बाद से शुरू होती है और अगले महीने के Periods तक तैयार रहती है, अगर प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती है तो यही दीवार जो है ये Periods की ब्लीडिंग के साथ बाहर निकलती है। अब अगर इस टाइम पे आप रिलेशन बना रहे हैं, प्रेगनेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप रिलेशन बना रहे हैं इस टाइम पर, तो प्रेगनेंसी कैसे कंसीव होगी? जो दीवार तैयार थी वो तो Periods की ब्लीडिंग के साथ बाहर आ रही है टूट टूट के, तो वो दीवार जब है ही नहीं वहाँ पे तो बच्चा कहाँ जाके चिपकेगा, बच्चे की ग्रोथ नरिशमेंट कहाँ पर होगी?
क्योंकि यही टाइम होता है पीरियड्स का। अगर प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती तो वो एंडोमेट्रियम की दीवार बाहर निकलती है, जो कि आपको क्लॉट्स दिखाई देते हैं, हैवी ब्लीडिंग अपने Periods में दिखाई देती है, वो यही इंडोमेट्रियम की दीवार होती है। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कि पीरियड्स के टाइम पर एग जो होते हैं वो बहुत छोटे-छोटे बन रहे होते हैं। ये एग धीरे-धीरे अपना साइज बढ़ाते हैं और जब आपके ओवल्यूशन का टाइम आता है तब तक ये एग मैच्योर हो जाते हैं। ये एग जो है वो फॉलिकल के अंदर होते हैं, फॉलिकल के ऊपर एक लाइनिंग होती है, उसके अंदर ये एग मैच्योर हो रहे होते हैं। जब ये एग पूरी तरह से ओवल्यूशन टाइम में मैच्योर हो जाते हैं तो ये फॉलिकल की जो लाइनिंग है वो रैप्चर हो जाती है, फट जाती है और ये एग उसमें से बाहर निकल के फैलोपियन ट्यूब में आ जाते हैं। अब दो पॉइंट ये हो गए कि जब एंडोमेट्रियम की दीवार ही तैयार नहीं है और जो टूट के पीरियड्स की ब्लीडिंग के साथ बाहर निकल रही है तो उस टाइम पे रिलेशन बनाएंगे तो कहाँ पे जा कर के नरिशमेंट होगा बच्चे का। और दूसरी, दूसरा पॉइंट कि जब एग अभी छोटे-छोटे हैं, वो मैच्योर ही नहीं हैं, वो अपने टाइम पे मैच्योर होंगे जो कि ओवल्यूशन टाइम है, तो अभी रिलेशन बनाएंगे तो स्पर्म किसे जाके फर्टिलाइज़ करेगा जब वहाँ पे एग ही नहीं है, जब वो रिलीज़ ही नहीं हुआ है। तो ये दो पॉइंट होते हैं कि पीरियड्स में अगर आप रिलेशन बनाते हैं तो उससे प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती है। प्रेगनेंसी के कंसीव होने का खास समय है, आप आपके पीरियड डेट के 10 दिन बाद से 20वें दिन के बीच में अगर रिलेशन बनाते हैं तो इस टाइम पे पॉसिबिलिटी होती है, क्योंकि स्पर्म जो है उसके पास क्वालिटी होती है, वो 5 दिन तक ज़िंदा रह सकता है, वो उतने 5 दिन तक स्विम करता रहता है अंदर महिला के वजाइना में जाने के बाद। इस दौरान अगर एग मैच्योर हो गया तो रिलीज़ हो जाता है और स्पर्म और एग का मीट हो जाता है। उस 10 दिन में पॉसिबिलिटी होती है। लेकिन अगर आप पीरियड्स में रिलेशन बना के सोच रहे हैं प्रेग्नेंट होने की, तो ये जो मेथड है पूरा, ये जो बायोलॉजिकल मेथड है, इसके हिसाब से ये पॉसिबल नहीं है कि आप पीरियड्स में प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हैं। तो ये था, अ, रिप्लाई जो बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि मैम क्या हम पीरियड्स में अगर रिलेशन बनाएं तो क्या प्रेगनेंसी कंसीव होगी। तो आप प्रेगी-, पीरियड्स में रिलेशन बना के प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर सकते, क्योंकि ये पूरा एक अपने आप में प्रोसेस होता है प्रेगनेंसी को कंसीव करने का, प्रेग्नेंट होने का, और पीरियड्स में ये प्रोसेस कंप्लीट नहीं होता है, क्योंकि एंडोमेट्रियम की दीवार ही जब तैयार नहीं होती तो बच्चा चिपकेगा कहाँ से, जब एग ही मैच्योर नहीं है तो स्पर्म फर्टिलाइज करेगा किसे। तो I hope कि आपके क्वेश्चन का आंसर मैं दे पाई हूँ और आप मेरे आंसर से सेटिस्फाइड हो पाएँ। फिर भी अभी कोई क्वेरीज है, कोई कंफ्यूजन रह गया है तो आप वो भी पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई भी आपको ज़रूर और जल्द मिलेगा। चलिए मिलते हैं हमारे नए वीडियो में किसी नई और बेहद खास जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy.